नमस्कार साथियों, Nirmana Classes Ayodhya में आपका हार्दिक स्वागत है। आज दृष्टांतों के समस्याओं और उनके समाधान के अगले क्रम में अगले प्रश्न के साथ मैं हूं आपके सामने। सामान्य व्यवहारिक एक चर्चित प्रश्न है, कभी-कभार ऐसा कुछ हो जाता है तो सामान्य जानकारी के लिए भी बेहतर है, प्रश्नों के दृष्टिकोण से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रश्न आज का देखते हैं। का एक मेडिकल स्टोर में बम रख देता है। का ने एक मेडिकल स्टोर में बम रख दिया। दुकान में उपस्थित लोगों को मानवता दिखाते हुए भागने के लिए तीन मिनट का समय देता है। का इतना अच्छा आदमी था कि उसने बम रखने के बाद लोगों को भागने का मौका दिया, कम नहीं दिया, तीन मिनट का। एक दुकान में बम रखता है और इतना मानवीय व्यवहार है उसका, मानवीय कार्य है उसका कि वो तीन मिनट का मौका देता है सभी को कि आप लोग भाग जाइए, मैंने दुकान में बम रख दिया है। ठीक, अच्छी बात। खा जो एक लकवा का रोगी था वह वहां से भाग ना सका। खा एक लकवा का रोगी था, वो वहां से भाग नहीं पाया, यानी कि चलने फिरने में सामान्य लोगों की तरह सक्षम नहीं था, वो वहां से भाग नहीं पाया और बम विस्फोट में मारा गया, और बम विस्फोट में मारा गया। का का आपराधिक दायित्व क्या होगा? प्रश्न बड़ा सिंपल सा है। दिख रहा है कि का का कोई आशय नहीं है किसी को मारना, बल्कि कुछ भय व्याप्त करना है बम विस्फोट के माध्यम से। इसीलिए उसने लोगों को जनहानि नहीं चाह रहा था, कोई मारा जाए ये नहीं चाह रहा था। लोगों को भागने का मौका दिया तीन मिनट का कि आप लोग कृपया यहाँ से चले जाइए, जान का नुकसान नहीं होना चाहिए। ठीक है, मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई व्यक्ति मारा जाए, मेरा ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है, ऐसा कोई आशय नहीं है। फिर अब देखना है, फिर भी एक लकवा का रोगी यानी कि सामान्य कोई व्यक्ति होता वो तो भाग जाता, अब वो लकवा का रोगी था तो का क्या करे, नहीं भाग पाया, दुर्भाग्य से मारा गया। ऐसी बात का कहेगा? आपसे सीधा प्रश्न है, आप क्या निर्णय लेते हैं, आप क्या सोचते हैं? तो उत्तर भी बहुत अच्छा है, का हत्या का दोषी होगा। का ने कहा कि मेरा कोई आशय नहीं था कि कोई मर जाए, मैंने तो तीन मिनट का सबको पर्याप्त समय दे दिया कि आप लोग भाग जाइए, अब खा नहीं भाग पाया तो मैं क्या करूं, ये तो दुर्भाग्य से मारा गया।
यदि ये लकवा का रोगी ना होता तो ना मारा जाता। ये तो दुर्भाग्यतः वो लकवा का रोगी था, नहीं भाग सका, मारा गया। अब बात तो अटक गई। आंसर है का हत्या का दोषी होगा और का का एक्सक्यूज है कि हमारा तो कोई आशय ही नहीं था, हमने तो मौका दिया, मानवता दिखाया, ठीक है, ह्यूमैनिटी इतनी ज्यादा मेरे अंदर है। तो आप कौन से कारण देंगे कि भाई आप क्यों हत्या के दोषी हैं, किस डेफिनेशन के अंतर्गत आएगा, कौन से हत्या की डेफिनेशन के कौन से हिस्से में आएगा, स्पष्ट करना पड़ेगा। स्पष्ट करेंगे तो ये धारा 300 के चौथे खंड में आएगा। जब धारा 300 की बात करें तो 300 में दो बातें हैं, आशय इंटेंशन और दूसरी बात है ज्ञान, ठीक है। तो आशय में तो मुक्त हो गया, आशय नहीं था वह तो बच गया, लेकिन आप जो कार्य करने जा रहे हैं उसकी क्या स्थिति है, उसका मूल्यांकन कहाँ दिया गया है, धारा 300 के चौथे खंड में दिया गया है और स्पष्ट बताया गया है कि यदि कार्य करने वाला व्यक्ति यह जानता है कि वह कार्य इतना आसन्न संकट है और पूरी यदि संभाव्यता है कि वह मृत्यु कारित कर ही देगा या ऐसी शारीरिक क्षति कारित कर देगा जिससे मृत्यु होना संभव है, वह मृत्यु कारित करने या पूर्वोक्त क्षति कारित करने का जोखिम उठाने के लिए किसी प्रतिहेतु के बिना ऐसा कार्य करे तो हत्या का दोषी होगा। अब देखा जाए खंड चार के आसन्न संकट, इमिनेंटली डेंजरस, बम तो आसन्न संकट होगा, पटाखा थोड़े दग रहा है कि दुर्घटना हो गई। बम का रखा जाना स्वयं में यह प्रमाणित करता है कि इससे किसी की भी मृत्यु हो सकती है या ऐसी क्षति हो सकती है जिससे मृत्यु हो जाए। पूरी अधिसंभाव्यता है, ऑल प्रोबेबिलिटी है कि मृत्यु तो हो ही जाएगी, कोई भी चपेट में आ जाए। और कोई भी जोखिम ऐसा इसने जो उठाया है बम रखने का, इसका कोई प्रतिहेतु भी नहीं है कि ऐसा खतरनाक काम कौन सा प्रतिहेतु है। बम दगा करके आप कौन सा बचाव लेंगे, कौन सा कारण बताएंगे कि हमने इसीलिए बम दगाया, नहीं तो ना दगाते। कोई उचित युक्तियुक्त प्रतिहेतु भी नहीं है। परिणाम का हत्या का दोषी होगा। बहुत स्पष्ट तौर पे आप जानिए, यानी कि का द्वारा किया गया, का का जो बचाव है उसे हम कैसे साइड में किनारे करेंगे। का द्वारा किया गया कार्य अर्थात बम को रखा जाना, बम का विस्फोट कराना स्वयं में यह कार्य इतना आसन्न संकट है कि उसमें पूरी संभावना होती है कि किसी की मृत्यु हो जाए तत्काल, या ऐसी शारीरिक क्षति कारित हो जाए कि उसकी मृत्यु संभाव्य हो जाएगी। और यदि ऐसा कोई भी कार्य बिना किसी प्रतिहेतु के किया जाता है, यानी कि प्रतिहेतु जनरल एक्सेप्शन में हो सकते हैं, प्राइवेट प्रतिरक्षा से संबंधित हो सकता है, कोई भी हो सकता है, अगर बिना किसी प्रतिहेतु के ऐसा किया जाता है तो आप हत्या के अपराध के दोषी होंगे। धारा 300 के चौथे खंड की जो परिभाषा है, उस नॉलेज, ज्ञान और कार्य की परिणाम की अगर हम देखें, आसन्न संकटता को देखें, तो आप हत्या के दोषी होंगे। यानी का हत्या का दोषी होगा, क्योंकि का ऐसा कार्य कर रहा है कि उसे ज्ञान है कि उसका कार्य इतना आसन्न संकट है, इमिनेंटली डेंजरस है कि पूरी संभाव्यता है, ऑल प्रोबेबिलिटी है कि किसी न किसी की मृत्यु कारित कर ही देगा, और इस कार्य को करने के पीछे का का कोई प्रतिहेतु भी नहीं है, इसलिए का हत्या के अपराध का दोषी होगा। तो इस बात को आपने समझा। प्रश्न आपका आया हुआ है, फिर आने की संभावना है, प्रीलिम्स में भी, मेंस में भी, और सामान्य जानकारी में भी इस बात को याद रखिए कि बिना प्रतिहेतु के आप कोई ऐसा कार्य मत करिए जिससे किसी की मृत्यु आसन्न संकट हो जाए, पूरी संभावना हो जाए, अन्यथा आप हत्या के अपराध के दोषी होंगे। तो आज का आपका दृष्टांत था, समस्या थी और उसका समाधान था उचित तरीके से तर्कों के साथ, जैसा कि लिखा जाना है, जैसा कि जानना है। आशा करता हूं कि ये आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर कोई बात रह जाती है तो आप कमेंट करके मुझको बता सकते हैं। आपकी लाइव क्लासेज भी सवा आठ बजे से रेगुलर चल रही हैं, तीन दिन विधि के लिए, तीन दिन जीएस के लिए, जिसमें हम प्रश्नों के माध्यम से ही चर्चा कर रहे हैं, उसकी व्याख्या के जरिए अगले प्रश्नों को हम देख रहे हैं जो आने वाले हैं, तो उसका भी लाभ आप अवश्य उठाएं। स्वयं और अपने मित्रों को भी चैनल सब्सक्राइब कराएं। इधर-उधर भटकने से अच्छा है एक ही प्लेटफार्म पे सभी प्रकार के आपके solution हैं, वो आपको प्राप्त होंगे। इसलिए भटकने की जगह, डाटा खर्च करने की जगह, रुपए पैसे खर्च करने की जगह एक जगह से आप संपूर्ण लाभ लीजिए, अपना करियर सुधारिए, सिलेक्शन लीजिए और अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाइए। ठीक है, अगले वीडियो में मैं पुनः आपके समक्ष उपस्थित रहूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।